बहुत अच्छे से बात करेंगे, ठीक है। टॉपिक का नाम है उच्चारण स्थान के आधार पर वर्णों का वर्गीकरण, ठीक है। हम लोग को वर्णों का वर्गीकरण करना है, ठीक है। वर्णों में हम लोग का स्वर वर्ण भी आ जाता है और व्यंजन वर्ण भी आ जाता है, दोनों, ठीक है। उन दोनों का हम लोग का वर्गीकरण करना है, ठीक है। आइए आज हम लोग बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ते हैं, ठीक है। शायद आप लोग को ऐसा कभी पढ़ने को मिला हो, ठीक है। आइए देखिए, रटने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक बार इसको समझ जा रहे हैं ना, तो फिर ये कभी आप भूल ही नहीं पाओगे, आप इसे कभी भूल ही नहीं पाओगे कभी भी, ठीक है। आइए हम लोग इसको पढ़ते हैं, इसको देखते हैं ये क्या है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हम बता रहे हैं आपको, ठीक है। देखिए जो देखिए ये ना सबसे पहले ओठ है, ठीक है, ओठ है ना, ओठ के अंदर क्या होता है, ओठ के अंदर दांत होता है, ठीक है, दांत होता है। और दांत से जस्ट ऊपरी वाला भाग को क्या बोलते हैं, जो दांत से जस्ट ऊपरी वाला भाग है इसको हम लोग मसूड़ा बोलते हैं, ठीक, इसको हम लोग मसूड़ा बोलते हैं, ठीक ना, मसूड़ा। और मसूड़ा का जस्ट ऊपरी वाला भाग क्या है, ये तालू है, ठीक है। मसूड़ा के जस्ट ऊपरी वाला भाग है, ये मसूड़ा हो गया ना, इसके जस्ट ऊपरी वाला भाग क्या है, तालू है, ठीक है। तालू के अंदर एक छोटा सा हम लोग के अंदर एक का, काकल है, ठीक है, जो गले के अंदर है, छोटी सा है, एकदम छोटा सा है, उसको हम लोग काकल बोलते हैं, ठीक है। अब आते हैं दांतों के बीच से हम लोग की एक जीभवा गई है गर्दन में, ठीक है, एक जीभ गया, ठीक है, जीभ गया ना गर्दन में, ठीक है, जीभ गया, ठीक, इतना बात हम लोग को समझ में आ गया, ठीक है। आइए हम लोग उसको आगे समझते हैं। देखिए मनुष्य के मन में, ठीक है, मनुष्य के मन में क्या विचार चल रहा है ये किसी को नहीं पता है। मनुष्य के मन में कौन सी बातें चल रहा है किसी को नहीं पता है, जब तक वो अपने मन का बात, अपने मन का बात वो अपने ध्वनि के रूप में बाहर जब तक नहीं निकालेगा तब तक हम लोग को पता नहीं चलेगा कि उसके मन में क्या बातें चल रहा है, ठीक है। देखिए जैसे मनुष्य के ये जो मन है ना, ये मन में ये जो विचार है, ठीक है, कोई भी बात है, सबसे पहले कहाँ आएगा, सबसे पहले कंठ पे आएगा। कंठ कहाँ है, गले में, ठीक है, सबसे पहले कंठ में आएगा, ठीक ना, कंठ, ठीक है, इसको हम लोग नाम कंठ दे देते हैं। कंठ के बाद कहाँ जाएगा, कंठ के बाद जो हम लोग ऊपरी वाला भाग क्या है, तालू है ना, कंठ के बाद जो ऊपरी वाला भाग है क्या है, तालू है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, तालू हो जाएगा। तालू के बाद, तालू के बाद हम लोग का तीसरा क्या है, ये मूर्धा है, ठीक है, इसको मसूड़ा बोलते हैं, मसूड़े के बाद जाएगा, ठीक है। मसूड़े के बाद कहाँ जाएगा, दांत के पास, ठीक, मसूड़े के बाद दांत के पास जाएगा, और दांत के बाद कहाँ पे आएगा, ओष्ठ, और ओष्ठ के बाद क्या आएगा, मनुष्य की जो मन की बातें हैं, जो मन का विचार है, वो ध्वनि के रूप में बाहर निकल आएगा, ठीक है, वो ध्वनि के रूप में बाहर निकल आएगा, ठीक है।
हम लोग इतना तो समझ गए कि देखिए जो मनुष्य के मन में कौन सी बातें चल रहा है, कौन सा विचार हम लोग को नहीं मालूम है, ठीक। और वो अपने विचार को किस माध्यम से, वो अपने विचार को यानी अप, अपने किस माध्यम से यानी किस ध्वनि से उसको बाहर निकाल रहा है, ठीक है। अपने मन का विचार कुछ भी हो, पहले कहाँ जाएगा, कंठ के पास जाएगा, ठीक। कंठ के बाद कहाँ जाएगा, तालू के पास जाएगा, तालू के बाद कहाँ, मूर्धा के पास यानी मसूड़ा के पास, मसूड़ा के बाद दांत के पास, दांत के बाद ओठ, ओठ, ओठ के पास जाएगा, ठीक है, ओष्ठ बोलते हैं इसको, ठीक है। आइए देखिए, ये हम लोग का पांच हो गया ना, पांच हो गया, कंठ हो गया, तालू हो गया, मूर्धा हो गया, दांत हो गया, ओष्ठ हो गया, ठीक। <coughs> सॉरी, ये पांच हुआ ना, पांच हो गया, ठीक है। पांचों का नाम देते हैं। देखिए हम किसी भी व्यक्ति का स्थान का, ठीक है, किसी भी हम लोग व्यक्ति या किसी का स्थान का जो नाम जोड़ते हैं ना, इसे संबंध, इसे संबंध बताते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए कि हम कितने लोग बिहार, बिहार के लोग होते हैं ना, कहीं कहीं लोग उसे बिहारी भी बोलते हैं, बोलते हैं ना, जैसे बिहारी बोल दिए। जैसे कोई शहर, शहर में रह रहा है, लोग उसको क्या बोल दिए, शहरी बोल दिए, ठीक है। मान लो हम लोग भारत में है ना, हम लोग भारत में हैं तो हम लोग क्या हैं, भारतीय हैं, ठीक है। हम लोग क्या हैं, भारतीय हैं, ठीक है ना। वैसे ही, वैसे ही हमने इसको भी नाम दे दिया, ठीक है। जो कंठ है ना, उसको कंठ बोल दिया, तालु है ना, इसको तालव्य बोल दिया, मूर्धा है ना, उसको मूर्धन्य बोल दिए, दांत है ना, उसको दंत बोल दिए, जो ओष्ठ है उसको ओष्ठ बोल दिए, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आया ना। आइए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, देखते हैं कैसे होता है और आगे उसको देखते हैं हम लोग, ठीक है। देखिए ये देखिए क्रम क्या है, देखिए वर्ण, व्यंजन और स्वर के आधार पर, ठीक है। उच्चारण स्थान क्या होगा और उसका नाम क्या होगा, ठीक है। वर्णों का विभाजन कैसे करना है हम आप लोग को बता देते हैं। स्वर वर्ण आप लोग को पता ही है, व्यंजन वर्ण आप लोग को पता ही है, ठीक है। ये अंतस्थ वर्ण होते हैं, ये उष्म वर्ण होते हैं, ये अयोग्य व ध्वनियां होती हैं अंग और, ठीक है। आइए हम लोग इस पे फिर बातें करते हैं ना। आइए हम लोग इसको भरते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि सबसे पहले क्या आता है हम लोग के पास, सबसे पहले हम लोग के पास कौन सा है, कंठ है ना। देखिए सबसे पहले हम लोग के पास कौन सा है, कंठ, ठीक है। सबसे पहले कंठ है, ठीक है, कंठ है ना। देखिए कुछ नहीं करना, बस एक बार ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, वर्णों का विभाजन हम कर रहे हैं ना, वर्णों का विभाजन कर रहे हैं। देखिए कितना आसानी से हो जाएगा, ठीक है। देखिए कितना आसानी से हो जाएगा, ठीक ना। देखिए हमने स्वर, देखिए हमने पहले स्वर वर्ण लिए, ठीक है, स्वर, ये स्वर से दो ले लिए, ठीक, ये स्वर से दो ले लिए, ठीक है। देखिए और ले लिए, आ ले लिए, ठीक है। हम स्वर से दो ले लिए। इसके बाद व्यंजन वर्ण, व्यंजन वर्ण से हम लोग पहला का लिए, कवर्ग ले लिए, ठीक है। आप लोग तो व्यंजन वर्ण को पता ही है, व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं, ये तो मालूम हो गई आपको, ठीक है। ये कवर्ग ले लिया, ठीक है। यहाँ पे कवर्ग, कवर्ग ले लेना दोस्त। कवर्ग के बाद एक हम लोग तीसरा लेंगे क्या, विसर्ग लेंगे, ठीक है। अयोगवाह ध्वनि का एक ये ले लेंगे, क्या ले लेंगे, विसर्ग, ठीक है। विसर्ग ले लिया ना। देखिए हम लोग उच्चारण स्थान क्या है, कंठ है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या नाम देंगे, कंठ। इसका नाम हम लोग कंठ देंगे, ठीक है। जैसे क्वेश्चन में पूछता है आ का उच्चारण स्थान क्या है, चाहे क में पूछता है ख का उच्चारण स्थान क्या है, ठीक है। तो उच्चारण स्थान क्या होगा, कंठ होगा, ठीक है। उसको कंठ बोलते हैं, ठीक है। आगे देखिए, आगे कंठ के बाद क्या आता है, तालु आता है, ठीक है। कंठ के बाद क्या आता है, तालु आता है, तालु, ठीक है। कंठ के बाद तालु आता है ना। देखिए तालु के बाद फिर कौन सा लेना हम लोगों को, ये स्वर वर्ण का ये दो लेना है ना, ये हम फिर स्वर वर्ण का ये दो ले लिए, ठीक है, ठीक है। स्वर वर्ण का दो ले लिए। इसके बाद व्यंजन वर्ण का चवर्ग ले लिए, ठीक, व्यंजन वर्ण का चवर्ग ले लिए, ठीक है। अब भाई इसमें और इसमें तो ले लिए, अब ये दोनों बोल रहे भाई हम हमारा भी तो उपयोग करो, कभी हमारा भी उपयोग कर करके देख लो। चलो भाई ठीक है, ये भी बोल रहा है ना, इसका भी ले लेते हैं, एक अंतस्थ का ले लेते हैं और एक उष्म का ले लेते हैं, ठीक है। एक अंतस्थ का हो गया और एक उष्म का हो गया, ठीक है। इसको, इसका उच्चारण स्थान क्या होता है, तालु, ठीक है। इसको बोलते क्या है, तालव्य बोलते हैं, इसको तालव्य बोलते हैं, ठीक है। आगे आइए, आगे आइए, तीसरा क्या है हम लोग का, मसूड़ा यानी मूर्धा, मूर्धा है ना, देखिए मूर्धा है, मूर्धा है ना, मूर्धा में देखिए, देखिए ये छोटाऊ और बड़ाऊ नहीं लेंगे, ठीक है। ये वृत्ताकार है, ठीक है। इसको बोलते समय मुंह का जो आकार है ना, वृत्ताकार, वृत्ताकार से खुलता है, ठीक है। इसको छोड़कर हम लोग क्या लेंगे, ये री लेंगे, ठीक है। इसको छोड़ क्या क्या लेंगे हम लोग, री। री के बाद हम लोग क्या लेंगे, टवर्ग लेंगे, ठीक, टवर्ग। टवर्ग के बाद हम लोग क्या आएगा, ये आएगा र, ये आएगा मूर्धन्य ना, ये र आएगा, ये मूर्धन्य, ठीक है। इतना आया, इतना आया ना, देखिए ये मूर्धा होगा ना, इसको हम लोग मूर्धन्य बोलते हैं, ठीक, इसको हम लोग मूर्धन्य बोलते हैं, ठीक है, इसको हम लोग मूर्धन्य बोलते हैं, ठीक है। चौथा क्या है, चौथा दंत है ना, चौथा क्या है हम लोगों का, दंत है, दंत है, ठीक है। चौथा दंत है ना, संस्कृत में री के बाद री आता है ना, ली के बाद री आता है, वो संस्कृत में यूज़ करते हैं। अगर आपका मन हो तो आप ले सकते हो और नहीं भी लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा, टवर्ग आएगा। टवर्ग आ गया, टवर्ग के बाद क्या आएगा, ल आएगा और ये स आएगा, ठीक है। कंठस्थ क्या आएगा, एक व्यंजन का आएगा, ल और स, ठीक है। ये दोनों आ गया। इसको क्या बोलेंगे हम लोग, दंत बोलेंगे ना, इसको हम लोग दंत बोलेंगे। पांचवा क्या है हम लोग का, पांचवा क्या है, देखिए हम लोग का पांचवा क्या है, ओष्ठ है ना, पांचवा ओष्ठ है, ठीक है। ओष्ठ का देखिए, ओष्ठ का देखिए क्या होगा, ठीक है। ओष्ठ का होगा ये छोटा उ और बड़ा उ, ठीक है, छोटा उ बड़ा उ। अब क्या बचा, अभी पवर्ग बचा ना, ये क्या बचा, पवर्ग बचा, ठीक है, पवर्ग बचा, ठीक। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ओष्ठ बोलते हैं, इसको हम लोग ओष्ठ बोलते हैं, ठीक है, इसको हम लोग ओष्ठ बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए हम लोग क्या क्या पढ़ लिए, अब इसमें देखिए हम लोग क्या क्या पढ़ लिए। स्वर में अ आ पढ़ लिए, छोटी बड़ी पढ़ लिए, छोटा उ बड़ा उ पढ़ लिए, री पढ़ लिए, ठीक है, स्वर में पढ़ लिए। व्यंजन में कवर्ग पढ़ लिए, चवर्ग पढ़ लिए, टवर्ग पढ़ लिए, तवर्ग पढ़ लिए, पवर्ग पढ़ लिए, ठीक है। व्यंजन वर्ण हम लोग इतना पढ़ लिए, ठीक है। अंतस्थ में क्या पढ़े हैं, य पढ़े हैं, र पढ़े हैं, ल पढ़े हैं, ठीक है। व नहीं पढ़े हैं, न व पढ़े हैं न ह पढ़े हैं, ठीक है, न ह पढ़े हैं, और न ए आई ओ औ और ये भी नहीं पढ़े हैं, और अंग भी नहीं पढ़े हैं, ठीक है। जो अनुस्वार है वो भी नहीं पढ़े हैं, ठीक है। हम लोग इसको लिख लेते हैं, ठीक है, हम लोग इसको लिख लेते हैं। क्या लिखे, ए आई, ठीक है, ए आई लिख लेना, ओ औ, ठीक है, व ह और अ, ठीक है। हम लोग इतना लिख लिया ना दोस्त, इतना हम लोग लिख लिया ना। आप देखिए, आप लोग एक चीज़ पता है, आप लोग एक चीज़ पता है, देखिए हम बता रहे हैं, देखिए हम बता रहे हैं, ठीक है। देखिए जो अ प्लस ई मिल के, अ प्लस ई मिल के ए बनता है, अ प्लस ई मिल के ए बनता है, ठीक है। अ प्लस ई मिल के ए बोलता है। तो अ का उच्चारण स्थान क्या है? अ का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ है। प्लस ई का उच्चारण स्थान क्या है? ई का तालु है। तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे? हम्म, कंठ तालव्य, कंठ, कंठ तालाब बोल देंगे, ठीक है। अब क्या बचा? अब क्या बचा हम लोग के पास? ओ और ओ, ओ और ओ बचा ना, ये हम लोग के पास दो बचा, ओ और ओ, ठीक है, ये हम लोग के पास दो बचा, ठीक है। तो अ प्लस उ का योग होता है तो ओ बनता है, ठीक है। अ प्लस ओ का योग होता है तो ओ होता है। तो अ क्या है? अ कंठ है ना, एक कंठ है प्लस ओ क्या है? ओष्ठ है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? कंठोस्य, ठीक है। अब क्या बचा? वह बचा ना, वह बचा ना, वो बचा और ह बचा, ठीक है। वह क्या है? ये दंतोष्ठ है, ठीक है, ठीक है। और ये ह क्या है? ह क्या है? यही जो काकल हम लोग पढ़े थे ना, काकल, इसको स्वर यंत्र बोलते हैं, जो नासिक छिद्र और इसके बीच में है, ठीक है। नासिक छिद्र और इसके बीच में है, इसको दंतोष्ठ से बोलेंगे भाई। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? अलीजीवा बोलते हैं। इसको हम लोग अलीजीवा बोलते हैं, ठीक है। ये हम लोग काकल नहीं पढ़े थे, काकल पढ़े थे ना, गला और नासिक छिद्र के जो बीच में था ये छोटा वाला, जिसको काकल बोले थे, ठीक है। उसी को हम लोग उच्चारण, उसको उच्चारण स्थान स्वर यंत्र से कहते हैं, लेकिन उसका नाम क्या है? अलीजिह्वा है, ठीक है। और ये जो अंग है, ये जो अनुस्वार है, इसको हम लोग नासिक बोलते हैं, इसको हम लोग नासिक बोलते हैं, इसका नाम हो जाएगा नासिक्य हो जाएगा, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आप लोग इसके बाद इसको आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा। इसके बाद वीडियो को दो तीन बार आप लोग देख लोगे, अपने आप आप लोग को समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये जो कंठ है ना, ये जो कंठ है ना, तो अगर जीभ और कंठ से स्पर्श होता है ना, उसको कंठ बोलते हैं। अगर जीभ और कंठ से स्पर्श होता है तो उसे कंठ बोलते हैं। और जीभ और तालु से स्पर्श करता है तो उसको तालव्य बोलते हैं। जीभ और मूर्धा से स्पर्श करता है उसको मूर्धन्य बोलते हैं। और जीभ और दंत ले स्पर्श होता है उसको दंत बोलते हैं। और जीभ और ओष्ठ ले स्पर्श होता है तो उसको ओष्ठ्य बोलते हैं, ठीक है। तो आप लोग इसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। वीडियो देखकर एक बार ज़रूर बताइए आप लोगों को वीडियो।